Hello everyone, welcome back to my channel, this side Sidhi. And आज की क्लास में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ, जैसे कि आप सभी को डाउट रहता है कि आप लोगों ने अभी एग्ज़ाम दे करके आए हैं और आप लोगों को लगता है कि मैम एग्ज़ाम में किस तरीके से Checking होती है, आप हमें बताओ, हमने इस तरीके से लिखा है तो कितने मार्क्स आएंगे। तो आज की क्लास में मैं आपके लिए यहाँ पर आपको बताने वाली हूँ विद आप यहाँ पर देख सकते हैं स्टूडेंट का पूरा मेरे पास आंसर राइटिंग है कि उन्होंने किस तरीके से अपने एग्ज़ाम में लिखा था, उनके कितने स्कोर आए और आप लोगों को क्या गलतियाँ नहीं करनी है जो इन्होंने की थी, वो सारा कुछ आज की क्लास में मैं आपको बताने वाली हूँ। तो इसी तरीके से वीडियो के एंड तक बने रहिएगा और साथ में मैं आपको ये भी बताऊंगी कि आपको Passing Marks के लिए आपके पास कितने मार्क्स होने चाहिए, तभी आप अपना जो है एग्ज़ाम में पास हो सकते हैं। दूसरा, आपको ये यहाँ पर ये डाउट होता है कि अगर हमारे एग्ज़ाम में मार्क्स कम आए हैं या फिर बैक आया है तो हमें क्या करना है, वो सारे प्रोसीजर मैं आपको आज की क्लास में बताऊंगी। उससे पहले जल्दी से इस वीडियो को लाइक शेयर कर दो और चैनल पे फर्स्ट टाइम हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस करो ताकि आगे आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन अपडेट आप सभी को मिलते रहे। तो जैसे कि आप सभी देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरे पास ऑलरेडी MHI 02 यानी मॉडर्न हिस्ट्री का क्वेश्चन पेपर है, ठीक है। तो ये आपने ऑलरेडी आपका जो आंसर राइटिंग आपको मिली थी एग्जाम में उसका फ्रंट पेज था। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जिस भी स्टूडेंट का यह है उन्हें यहाँ पर 100 में से 56 मार्क्स मिले। देखो यहाँ पर मैंने आपको पहले भी बताया था कि अगर आप लोगों के जब रिजल्ट डिक्लेयर होगा और आप अपने मार्क्स से खुश नहीं हो तो आप लोग अपनी ये जो आंसर राइटिंग की शीट है ना ये मंगवा सकते हैं। इसके लिए बस आपको 100 रुपीज़ पे करना होता है, ठीक है। 100 रुपीज़ अगर आप पे करेंगे और आपको लगता है कि आप अपने मार्क्स से सेटिस्फाई नहीं हो तो आप 100 रुपीज़ पे करके अपने इस आंसर राइटिंग को चेक कर सकते हो कि टीचर ने आपकी आंसर राइटिंग कैसे चेक करी है, कहाँ पे कितने मार्क्स दिए। और फिर अगर आपको लगता है तो आप फिर रीएवोल्यूशन के लिए फॉर्म फिल कर सकते हो। देखो रीएवोल्यूशन में क्या होता है मैं आपको बता दूं, आप में से कई ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्हें ये बात नहीं पता है। रीएवोल्यूशन में क्या होता है कि आपको 700 रुपीज़ पे करने होते हैं पर सब्जेक्ट। तो मैं यहाँ पर यही सजेस्ट करूँगी आप तभी करना जब आप पूरे तरीके से श्योर हो कि आपके जो मार्क्स आए हैं आप वो गलत दिए टीचर ने, तब आप इसको फिल करना। उसके लिए आप पहले ये 100 रुपीज़ पे करके अपनी आंसर शीट अपनी ईमेल आईडी पर आपको प्रोवाइड की जाती है, ठीक है। और ये 700 आपको यहाँ पे करने होते हैं पर सब्जेक्ट। इसमें क्या होगा, आपकी जो कॉपी है वो दोबारा से रीचेक होती है, ठीक है, रीचेकिंग होती है और टीचर दोबारा आपके आंसर राइटिंग को चेक करते हैं। और, और फिर आपके डाउट आता है कि मैम इस रीएवोल्यूशन में क्या मार्क्स बढ़ने के चांसेस होते हैं? बिल्कुल होते हैं।
अगर बढ़ने होते तो बिल्कुल बढ़ जाते हैं, चाहे वो आपके दो ही मार्क्स क्यों ना हो, उससे ज़्यादा भी हो सकते हैं। लेकिन रीएवोल्यूशन में क्या है, तो यहाँ पर मैं आप सभी को सजेस्ट करूँगी कि आप में से कई ऐसे स्टूडेंट हैं जो बहुत ज़्यादा परेशान होकर डायरेक्ट रीएवोल्यूशन भर देते हैं, क्योंकि देखो हमारे पास और कई ऐसे स्टूडेंट होते हैं जिन पे इतनी फ़ीस नहीं होती है कि वो पर सब्जेक्ट सेवन हंड्रेड रुपीज़ पे करें। तो आप लोग हंड्रेड रुपीज़ पे करके अपने आंसर शीट मंगा कर और फिर चेकआउट कर सकते हो, नहीं तो दोबारा से री एग्ज़ाम दे सकते हैं। मतलब आप में से बहुत सारे स्टूडेंट ये प्रेफर करते हैं कि क्या ही करेंगे, अब जो मार्क्स आ गए आ गए, दिसंबर में अभी आपका जो एग्ज़ाम होगा हम उसको दोबारा से एग्ज़ाम दे करके अपने मार्क्स को ठीक कर सकते हैं, इम्प्रूव कर सकते हैं। तो ये भी एक ऑप्शन होता है, वो आपकी चॉइस। अगर आपको फ़ीस पे करनी है, अगर आपके पास इतना है आप कर सकते हो, तब तो ये प्रोसीजर आप दोनों चीज़ फॉलो कर सकते हैं। और अगर आपको लगता है कि हमारे पास इतनी पेमेंट नहीं है, हम फ़ीस पे नहीं कर सकते, तब आप लोग को का जो एग्ज़ाम दिसंबर में होगा तब भी आप इस सब्जेक्ट का दोबारा से एग्ज़ाम दे करके अपने मार्क्स को सही कर सकते हो। यहाँ पर आपके डाउट आते हैं, अभी मैं आपको आंसर शीट दिखाऊंगी यहाँ पर, लेकिन उससे पहले आपके जो डाउट है उसको मैं क्लियर कर रही हूँ। फिर आपको यहाँ पर ये डाउट रहता है कि यहाँ पर हम जो रिज़ल्ट जो आया, जैसे मान लो कि अभी इनके 56 नंबर है, तो रिज़ल्ट में तो 56 मेंशन हुआ, लेकिन जब आपकी डिग्री आएगी, जो फाइनल रिज़ल्ट आएगा, तो आपको तब उस उस रिज़ल्ट में 56 मार्क्स डिक्लेयर नहीं होते। तब आपके अगर मान लो 64 अगर बढ़ गए मार्क्स, तो 64 अगर मेंशन हुआ तो 64 ही आपके रिजल्ट में दिखेगा। बट कभी-कभी देखो क्या होता है, ऐसे चांसेस भी होते हैं कि आपके मार्क्स कम हो जाते हैं। मान लो आप लोगों ने री एग्ज़ाम दिया और 56 की जगह इस बार मान लो 54 आए, तब आपके एग्ज़ाम में ना 56 होगा। मतलब IGNOU क्या करता है कि वो आपकी मार्कशीट में वही मार्क्स यहाँ पर मेंशन करेंगे जो सबसे ज़्यादा होते हैं। अब आप चाहो री एग्ज़ाम दो चाहे मत दो, लेकिन आपको एग्ज़ाम में वही मार्क्स देखने को मिलते हैं। ठीक है, चलो आगे अगर हम बात करें, आपके डाउट होते हैं मैम Passing Marks कितना है, हमारे रिजल्ट में कितना आना चाहिए। देखो मैं पहले एक बात बता दूं, आप लोगों को पता है आपका जो एग्ज़ाम है और जो हमारा असाइनमेंट है दोनों ही हंड्रेड हंड्रेड मार्क्स का था। मैंने आपको पहले ही बताया था एग्ज़ाम में हमें अलग से पास होना होता है और असाइनमेंट में अलग। आप में से कई ऐसे स्टूडेंट को लगता है कि असाइनमेंट के मार्क्स मिल करके हम एग्ज़ाम में पास हो जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं होता। एग्ज़ाम में सेपरेटली पास होना होता है। अब बात करते हैं कि एग्ज़ाम में मार्क्स होने कितने चाहिए, तो देखो याद रखना आउट ऑफ हंड्रेड आपके फोर्टी मार्क्स होने कंपलसरी है। अगर थर्टी नाइन है तो बैक हो जाएगी, मतलब फेल हो जाओगे। अगर आपको पास होना है तो हर सब्जेक्ट में आपके फोर्टी से ऊपर होना चाहिए, फोर्टी भी होगा तो भी पास माने जाओगे, लेकिन अगर ये थर्टी नाइन हो गया तो आप फेल हो जाओगे। It means आपको दोबारा से इस सब्जेक्ट का एग्ज़ाम देना होता है।
क्लियर हो गया? तो यहाँ पर आपको पता है कि आपके एग्ज़ाम का सेवेंटी परसेंट और असाइनमेंट का थर्टी परसेंट मिला करके तब आपके एक सब्जेक्ट का परसेंटेज बनता है। ये परसेंटेज कैसे निकाल सकते हो, इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने वीडियो बना दी है, उसका लिंक आपको नीचे कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, कमेंट बॉक्स में चेक कर लेना, जिसमें आपको एग्ज़ाम और असाइनमेंट के मार्क्स ऐड करके किस तरीके से आप एक सब्जेक्ट के मार्क्स को निकाल सकते हो। क्लियर हो गया? तो ये तो बात हो गई कि हमें एग्ज़ाम में Passing Marks कितने होने चाहिए और अगर हम अपने मार्क्स से खुश नहीं हैं तो हम क्या-क्या चीज़ें कर सकते हैं। ठीक है, देखो अभी तो रिज़ल्ट धीरे-धीरे डिक्लेयर होगा, रीएवोल्यूशन, अभी ये सब चीज़ें अभी आपके एग्ज़ाम में आने में टाइम है, तो ये सब अभी आगे आएगा। बट अभी जो आपके मार्क्स है और आपको लगता है आप सेटिस्फाई नहीं हो, खास तौर से जितने भी स्टूडेंट एम ए हिस्ट्री कर रहे हैं, तो आप लोग triple eight two one nine six nine eight zero ये व्हाट्सअप नंबर है। अगर आप में से कई ऐसे स्टूडेंट हैं जो अपने मार्क्स से खुश नहीं है तो आप मुझे इस नंबर पे अपनी मार्कशीट जो है वो शेयर कर सकते हो और फिर मुझसे डिस्कस कर सकते हो कि आखिरकार मैम आप मुझे ये रीएवोल्यूशन का फॉर्म भरना चाहिए या नहीं भरना चाहिए, तो ये मैं आपकी हेल्प कर सकती हूँ। तो आप मुझे इस नंबर पे कांटेक्ट व्हाट्सअप के थ्रू आप अपने ये जो डाउट है ना, जब आपका रिजल्ट डिक्लेयर होगा तो आप मेरे से हेल्प ले सकते हैं। डन। चलिए अब बात करते हैं कि यहाँ पर मैंने आपको बताया कि IGNOU में Checking कैसे होती है। बात आती है Checking की। IGNOU में जो एग्ज़ाम हुआ है अभी आपके, इसमें Checking किस तरीके से होती है, ये आपका डाउट है। उससे पहले ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करो, क्योंकि आपके ऐसे कई सारे दोस्त होंगे या फिर रिलेटिव में होगा या जो भी स्टडी ग्रुप है, हर जगह शेयर करो। जिन्होंने अभी आपका एग्ज़ाम दिया है तो उनको हेल्प हो जाए और ये सारी चीज़ें पता चल जाए। चैनल पे फर्स्ट टाइम हो, सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर लो, ताकि IGNOU से रिलेटेड और भी जो भी अपडेट की वीडियो मैं लेकर के आऊँ, नोटिफिकेशन अपडेट आप सभी को मिलते रहे। क्लियर हो गया? चलो आगे देखो, हम आगे बढ़ते हैं। आपने देखा हम जैसे आगे बढ़ते हैं, मैंने आपको क्या बताया कि हमारे जो पेज नंबर की शुरुआत होती है वो पेज नंबर थ्री से शुरू होती है, है ना, और ये तब आपके ट्वेंटी सिक्स से जाएगी। तो ओवरऑल देखा जाए तो हम आपके पास टोटल ट्वेंटी फोर पेजेस हैं, ये मैंने आपको पहले भी बताया था। यानी आपको अपने एग्जाम में जो पाँच क्वेश्चंस होते हैं, फाइव क्वेश्चन, वो आपको पूरे ट्वेंटी फोर पेजेस में कंप्लीट करने होते हैं। ये मैंने आपको मेंशन किया था, अगर आपको याद होगा। फिर मैंने आपसे कहा था हर एक सेक्शन से दो क्वेश्चन कंपलसरी है। चलो आओ देखते हैं कि पहले तो इन स्टूडेंट ने जिसकी भी मार्कशीट है इन्होंने कितने पेजेस यहाँ पर फिल करे और फिफ्टी सिक्स जो इनके मार्क्स है क्या वो सही आए हैं या नहीं आए हैं, उसके बारे में भी बात करते हैं। देखो पहले मैं आपको इनकी राइटिंग हम देखते हैं, पहले राइटिंग मैटर करती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि इन्होंने पूरा पैराग्राफ में लिखा है, देख रहे हो आप।
पैराग्राफ में चीज़ें मेंशन करी हैं इन्होंने और पूरी राइटिंग इनकी ठीक है। अगर मैं राइटिंग की बात करूँ तो यहाँ पर टीचर जो है वो पढ़ सकते हैं। ट्वेंटी मार्क्स के क्वेश्चन में आपने देखा कि इन्होंने आपके ट्वेंटी मार्क्स के लिए कितने पेजेस फिल करें? फोर। क्योंकि आपने देखा ना हमारे पेज की शुरुआत पेज नंबर थ्री से हुई थी और पेज नंबर सिक्स पे इन्होंने अपने आंसर को कंप्लीट कर लिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि इन्होंने क्या करा है, ट्वेंटी मार्क्स के लिए फोर पेजेस फिल करें। मैंने आपको क्या बताया, ट्वेंटी मार्क्स के लिए आपको कितने पेजेस फिल करने हैं? फाइव। कितने बताए? फाइव। तो जब इन्होंने यहाँ पर फोर पेजेस फिल करे और यहाँ पर आप देख सकते हो कि इन्हें कितने मार्क्स मिले, इलेवन आउट ऑफ ट्वेंटी। क्यों मिले वो भी मैं अभी बताऊंगी। पहले राइटिंग की बात कर ली है, पेजेस आपने देखा कि ट्वेंटी मार्क्स के लिए इन्होंने फोर पेजेस फिल किया है। फिर ये सेक्शन ए के और भी क्वेश्चंस किए, राइटिंग आपने चेकआउट कर ली है और यहाँ पर इन्होंने अपनी सारी चीज़ें इस तरीके से मेंशन की है। किस तरीके से लिखा है वो भी आप देख सकते हो। एक लाइन में इन्होंने सिर्फ तीन वर्ड मेंशन करे, आप देख रहे हो, एक लाइन में तीन तीन वर्ड मेंशन किए। अभी आप सिर्फ नोट करते रहो, फिर मैं आपको बताती हूँ कि यहाँ पर कहाँ गलतियाँ हैं, कि क्या हम ठीक कर सकते हैं। आपने देखा ऐसे सेक्शन बी की तरफ बढ़ोगे और ये मैं स्क्रॉल करते हुए मैं आपको लास्ट पेज तक ले जा रही हूँ, तो ये रहा। यहाँ पर आप देखोगे तो इन्होंने टोटल ट्वेंटी फोर पेजेस में से ट्वेंटी टू पेजेस भरे हैं, मतलब दो पेजेस रह चुके हैं। यानी एक जो आपका सिर्फ एक पेज होता है ना, एक आगे पीछे का दो हो गया, तो इन्होंने पूरी पहली बात पूरी शीट नहीं भरी थी, एक पेज यहाँ पर रह गया है। चलो ये तो सारी चीज़ें आपने देख ली। अब इनकी एक बात देखो, इन्हें लास्ट क्वेश्चन में देख रहे हो ट्वेंटी में से ट्वेल्व मार्क्स मिले, क्यों मिले वो भी समझना। तो यहाँ पर आपने देखा, ये मैं लास्ट क्वेश्चन ही दिखा देती हूँ। इन्होंने एक क्वेश्चन लिखा था आपके M H I zero two का है और सेक्शन फर्स्ट का किया है, कैपिटलिज्म के बारे में पूंजीवाद का एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। तो यहाँ पर आपने देखा कि ये ट्वेंटी मार्क का क्वेश्चन है और ट्वेंटी मार्क्स के लिए इन्होंने कितने पेजेस में आंसर लिखा है, फोर। और इन्हें इस क्वेश्चन में कितने मार्क्स मिले हैं, ट्वेल्व, यानी बारह, बारह नंबर मिले हैं बीस में से। तो इनमें एक अच्छी बात क्या थी कि इन्होंने अपनी आंसर राइटिंग में बहुत अच्छा लिखा है। अच्छा मतलब इन्होंने जो मेन बातें हैं वो सारी चीज़ें यहाँ पर पॉइंट आउट की हैं, आप सभी देख सकते हो, ठीक है। दूसरा कि इन्होंने आपकी सारी चीज़ें बताई हैं, ठीक है, और इन्होंने आपके हिस्टोरियन का नेम मेंशन किया है, कोई स्कॉलर है, कोई किसी का व्यूज़ है, वो सारी चीज़ें मेंशन करी हैं। और आप देख सकते हो कि इन्होंने बीच बीच में पॉइंट में भी अपने आंसर को मेंशन किया है, देख रहे हो आप। तो पॉइंट में क्या है कि टीचर का ध्यान ज़्यादातर आंसर राइटिंग पे जाता है। नेक्स्ट आप देखोगे कि इन्होंने अपने आंसर में कंक्लूजन भी मेंशन किया है, ठीक है। मैंने आपको पहले भी कहा था कि हम कभी भी अपने आंसर की शुरुआत करेंगे तो आप उसमें इंट्रोडक्शन, आपको कॉन्क्लूजन, ये अब बीच में मेन क्वेश्चन जो होता है वो तो आपको करना ही है, लेकिन इंट्रोडक्शन कॉन्क्लूजन करोगे तो ज़्यादा अच्छा स्कोर आता है। तभी देखो कि इन्होंने ट्वेंटी में से ट्वेल्व मार्क्स मिले, ठीक है। लेकिन देखो यहाँ पर मैं आपको पहले ही बता देती हूँ, कई बार बताया भी है, पेड बैचेस के स्टूडेंट को भी एक बात बताइए, अगर आपने पूरे पेजेस फिल नहीं करे, अगर आपने 20 से 22 पेजेस फिल किए तो लिखवा के ले लो, मैक्सिमम ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनके मार्क्स 50 से 60 के बीच में ही दिखेंगे। 50 से 60 के बीच में आते हैं जिसके पूरे पेजेस फिल नहीं होते वो। तो आपने देखा कि इनके कितने मार्क्स आए, 56। बट इनमें एक अच्छी बात क्या थी कि इन्होंने आंसर बहुत अच्छा लिखा है। आप में से कई ऐसे होते हैं जो स्टोरीज लिख कर आते हैं, ठीक है, कहानियाँ लिख कर आते हैं। M H I zero two में तो चलो मैप का आपका ऐसा कुछ चीज़ नहीं था कि हम मैप को मेंशन करें, तो हम अच्छा स्कोर कैसे कर सकते हैं? तो देखो अच्छा हम इस तरीके से कर सकते हैं कि आप लोग अपने इम्पॉर्टेंट फैक्ट को, इम्पॉर्टेंट चीज़ों को अंडरलाइन ज़रूर करना। आपने देख लिया कि ये Checking कैसे करते हैं IGNOU के लोग, तो यहाँ पर इन्होंने ये चीज़ों को पॉइंट आउट में लिखा, तो यहाँ पर आपकी सारी चीज़ें नज़र आ रही हैं, ठीक है। तो ये इनका लास्ट क्वेश्चन जिसमें इन्हें ट्वेंटी में से ट्वेल्व मिले। अब देखो ये जिसमें इन्हें टेन मार्क्स मिले, इसमें क्या गलती करी है इन्होंने, यहाँ पर भी समझते हैं। स्क्रॉल करके ऊपर तक जाते हैं और सेक्शन बी में क्वेश्चन नंबर नाइन कंज्यूमर का क्वेश्चन जो कि इस बार भी आया था हमारे एग्जाम में। तो देखो कंज्यूमर से रिलेटेड क्वेश्चन इन्होंने यहाँ पर किया है और यहाँ पर देखो मैं आपको पहले भी बता दूँ, कभी भी देखो इन्होंने बेशक ट्वेंटी मार्क्स के लिए फोर पेजेस में अपने आंसर को कंप्लीट तो ज़रूर करा है, लेकिन इन्होंने क्या करा है कि अपने आंसर को, जो आंसर में मेन मेन बातें ही लिखी हैं, बहुत सारे स्टूडेंट वो काम नहीं करते, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि इन्होंने क्या करा है और पॉइंट में तो लिखा है, बहुत अच्छी बात है, पॉइंट में लिखने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने आपको पहले भी कहा था अगर आप पॉइंट में क्वेश्चन करके आते हो तो आपको ये तभी करना है जब आप पूरे श्योर हो कि टीचर हमारे आंसर को चेक करें, ठीक। दूसरा आप देख रहे हो कि इन्होंने टाइम पीरियड मेंशन किया है, इन्होंने आपके हिस्टोरियन का नाम मेंशन किया है, यहाँ पर बुक पब्लिश हुई थी, इन्होंने ये चीज़ मेंशन की है। तो यहाँ पर देखो हमें नज़र आ रहा है बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो हिस्टोरियंस के नेम, स्कॉलर के नेम याद नहीं करते, ये चीज़ें होती हैं, वो ये सारी चीज़ें मेंशन नहीं करते। मैंने आपको पहले भी बताया था हिस्ट्री में आपको टाइम पीरियड, आपको जो स्कॉलर्स हैं और किसने कौन सी बुक लिखी है, कौन सी बातें कही है, ये सारी चीज़ें अगर आप मेंशन करोगे तो हमें एक अच्छा स्कोर देखने को मिलता है। तो ये चीज़ इन्होंने अच्छा लिखा। आपने देखा ट्वेंटी सेंचुरी में, तो यहाँ पर क्या है, अगर हम इनके पॉइंट को रीड आउट करेंगे तो यहाँ पर है कि इन्होंने मैक्सिमम चीज़ें सही लिखी है। और यहाँ पर टीचर इसके आई मीन हमारा जो टीचर्स का जो ध्यान है वो आंसर राइटिंग पे जाएगा ही। लेकिन दूसरी चीज़ आप में से कई ऐसे होते हैं जो IGNOU में पॉइंट में आंसर लिखते हैं, लेकिन क्या करेंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक पॉइंट, फिर नेक्स्ट पेज, फिर नेक्स्ट पॉइंट, फिर नेक्स्ट। लेकिन इन्होंने क्या किया आप देख सकते हो एक पॉइंट कम से कम अच्छा खासा एक पैराग्राफ में मेंशन किया है तो ये एक सही तरीका है। अगर आप लोग पॉइंट में करने की यानी लिखने की कोशिश में हो और आप चाहते हो कि मैं अपने आंसर राइटिंग को पॉइंट में मेंशन करूँ, तो मैं दोबारा से एक बात कहूँगी, ये चीज़ तभी मेंशन करना जब आप पूरे तरीके से श्योर हो कि आप अपने आंसर राइटिंग को टीचर को दिखाना चाहते हो और आपने उसमें अच्छी बातें यानी प्रॉपर तरीके से सारे जो क्वेश्चन में चीज़ें पूछी वो मेंशन किया है, तो अदरवाइज़ पॉइंट में हमें आंसर नहीं करना चाहिए। इन्होंने किया क्योंकि इन्हें ये चाहते थे, बहुत सारे स्टूडेंट वो चाहते हैं। अब इस वाले क्वेश्चन में देखो, यहाँ पर इन्हें ट्वेंटी में से इलेवन मार्क्स मिले। वो क्यों मिले? एक तो देखो यहाँ पर इन्होंने थोड़ा कुछ इस तरीके से मिस्टेक करी है, और दूसरा कि आपने देखा कि इन्होंने यहाँ पे देखो, देखो ये तभी पॉसिबल है, आज जो इनके ये मार्क्स दिख रहे हैं ट्वेंटी में से इलेवन, ये इसीलिए क्योंकि इन्होंने टाइम पीरियड मेंशन किया है, तो ये इसीलिए आए। अदरवाइज ट्वेंटी में से एट मार्क्स आते हैं। अगर हम कुछ अच्छी बातें या प्रॉपर वे से अपने आंसर राइटिंग को नहीं लिखते ना, तो ये मार्क्स आपको मिलेंगे ही नहीं, मैं आपको बता दूँ। अभी यहाँ पर जून में आप सभी एग्ज़ाम देकर आए हो, तो आप में से सारे स्टूडेंट को पता है कि आप लोग अपनी आंसर राइटिंग किस तरीके से लिख कर आए हो। देखो और अच्छे तरीके से मार्क्स आने के चांसेस मैंने आपको बताया, अंडरलाइन करना ज़रूरी होता है, ठीक है। जो पॉइंट होते हैं, जो इम्पोर्टेंट फैक्ट्स होते हैं और जो हम दिखा रहे हैं कि हाँ ये इम्पोर्टेंट है, तो आप उसमें अंडरलाइन करो, ठीक है। ये सारी चीज़ें जब अंडरलाइन करोगे, आपने देखा है इनके हर एक आंसर में, इसी वजह से इन जिस भी स्टूडेंट की ये है आंसर शीट, इनका यहाँ पर मेरे पास मैसेज आया तो उन्होंने मेरे से डिस्कस भी किया था और यहाँ पर ये बातें तो कि मैम मुझे ये करना चाहिए, और वो इस बात से श्योर थे कि उन्होंने आंसर राइटिंग अच्छी लिखी है, जिसके अकॉर्डिंगली उन्हें इतने मार्क्स नहीं मिले, तो रीएवोल्यूशन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ठीक है। रीएवोल्यूशन उन्होंने किया, फिर उसके बाद क्यों? क्योंकि आप लोग देख सकते हो इन्होंने अच्छा लिखा है, मतलब जो क्वेश्चन में पूछा है पॉइंट टू पॉइंट लिखा है, टाइम पीरियड के साथ लिखा है, स्कॉलर्स के नेम के साथ लिखा है, और राइटिंग भी इनकी क्लियर है, तो यहाँ पर इनके जो मार्क्स है वो बड़े थे। तो ये तभी करना जब आप श्योर हो। तो मैंने आपको क्या बताया, क्योंकि देखो रीएवोल्यूशन में मैक्सिमम चांसेस होते हैं कि मार्क्स बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो ये तभी मैंने आपको क्या बताया, उससे पहले इनकी तरह पहले अपनी आंसर राइटिंग मंगा सकते हो। तो हंड्रेड रुपीज़ पर सब्जेक्ट होता है आंसर राइटिंग। आप जो भी अपनी ईमेल आईडी दोगे ना, उसी ईमेल आईडी पर आपको अपनी आंसर शीट मिलेगी। और आप में से कोई भी रीएवोल्यूशन करेगा तो मैंने आपको बता दिया triple eight two one nine six nine eight zero ये व्हाट्सअप नंबर है मेरा, आप मुझसे शेयर कर सकते हो और ये चीज़ें पूछ सकते हो कि आपको रीएवोल्यूशन करना चाहिए या नहीं। फिर मैं आपकी आंसर राइटिंग को चेकआउट करके बता सकती हूँ कि यस आपने किया है या, या आप कर सकते हो या नहीं, ठीक है। इन्होंने किया तो यहाँ पर बोला, क्योंकि यहाँ पर हमें पता होता है कि हमने तो आंसर सही लिखा है, पॉइंट टू पॉइंट लिखा है, इंपॉर्टेंट चीज़ें भी बताई हैं, और इसके बाद भी अगर मार्क्स कम आते हैं तो। अब आप में से कई ऐसे होते हैं जो ये सारी चीज़ें मेंशन नहीं करते।
ठीक है, जो कहानियाँ लिखते हैं जो कि और इम्पोर्टेंट चीज़ें नहीं बताते। तो मैंने आपको क्या बताया, तो अभी आपके जब रिजल्ट आएगा तो आप देखना कि आपको आउट ऑफ ट्वेंटी में से फिर ये एट या नाइन से ज़्यादा मार्क्स नहीं देते। यहाँ पर आपने देखा कि इन्हें कहीं पर ट्वेल्व मिला है, कहीं पर इलेवन मिला है, कहीं पर टेन मिला है। वो भी उन्होंने किस तरीके से लिखा है ये भी मैटर करता है। मतलब अप्रॉक्सली ट्वेंटी में से ट्वेल्व भी तभी मिलेगा जब आपने पॉइंट टू पॉइंट यहाँ पर चीज़ें बताई होंगी। मैंने आपसे पहले भी कहा था, कभी भी कोई भी आंसर राइटिंग की तैयारी आप सभी करते हैं तो पूरे पाँच पेजेस के आंसर याद करने की बजाय कोशिश करो उस आंसर में मेन मेन चीज़ें, यानी जो स्कॉलर हिस्टोरियंस होंगे उनके जो बुक्स है, टाइम पीरियड, ये कुछ नोट्स बना के अगर आपने याद कर लिए और बाकी आप कहानियाँ लिखते रहो, अगर ये चीज़ अच्छी रही तो स्टोरीज नहीं देखते टीचर। ये चीज़ें, क्योंकि ये सब हमारे एक आंसर पे एक अच्छा इफेक्ट डालते हैं। समझ रहे हो आप सभी? मास्टर का एग्ज़ाम हम सभी दे रहे हैं या फिर आप बीए कर रहे हो उसका एग्ज़ाम दे रहे हो, तो यहाँ पर हमें सिर्फ कहानियाँ नहीं लिखनी जो हम स्कूलों में करते हुए आ रहे हैं। तो टीचर की कोशिश रहती है कि मास्टर के एग्ज़ाम है, मास्टर की आंसर शीट चेक हो रही तो उसके अकॉर्डिंगली हम आंसर लिखें, ठीक है। यहाँ पर मैं आगे बता दूँ, जो भी अभी दिसंबर में एग्ज़ाम देंगे, जो फ्यूचर में भी एग्ज़ाम देंगे, तो आपको देखो यहाँ पर ये ऐसे मार्क्स क्यों आए या और अच्छे भी आ सकते थे। पहले तो आपको कम्प्लीटली अपने पूरे ट्वेंटी फोर पेजेस को फिल करना है। दूसरी चीज़, आपको अपने आंसर की शुरुआत इंट्रोडक्शन कॉन्क्लूजन इस पे करना है। तीसरी चीज़, अगर आप पॉइंट में आंसर बता रहे हो तो जिस तरीके से इन्होंने किया है ना पॉइंट में, लेकिन पैराग्राफ थोड़ा बड़ा था। आप में से कई ऐसे जो तीन लाइन लिख देंगे, एक पॉइंट खत्म, फिर दूसरा पॉइंट, ये काम नहीं करना। तीसरी आपको जो गलती नहीं करनी है वो है जो आप में से कई होते हैं जो इस तरफ भी मार्जिन लाइन जो क्लिक यहाँ पर करके आते हैं, ये काम नहीं करना। एक तरफ ऑलरेडी IGNOU ने आपकी यहाँ पर लाइन दे रखी है, उसी के अकॉर्डिंगली काम करना है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो आपको ध्यान रखना है आपकी राइटिंग पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, आपने देखा है उन्होंने आंसर राइटिंग में जैसे दोआब के व्यूज रहे, the English revolution of 1640, आप समझ रहे हो, इसीलिए इनके मार्क्स यहाँ पर बढ़ गए और इनके मार्क्स यहाँ पर 60 के प्लस तक यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं। तो ये तभी पॉसिबल है जब आपने अपने आंसर राइटिंग में इस तरीके से लिखा होगा। जिन्होंने नहीं किया या अब जो फ्यूचर में एग्ज़ाम देंगे, ये आंसर राइटिंग में इसलिए लेकर के आई ताकि आप लोगों से ये गलतियाँ ना हो, इसीलिए मैंने आपको बताया। आपने अभी जो एग्ज़ाम दिया ठीक है आपके अकॉर्डिंगली, लेकिन मैंने आपको क्या बताया, टाइम पीरियड, ठीक है। आपको हिस्टोरियंस के नेम, मैप बना सकते हो तो मैप बनाओ, इंट्रोडक्शन कंक्लूजन कर सकते हो हर क्वेश्चन में, तो किसी किसी क्वेश्चन में करो, ठीक है। राइटिंग अपनी क्लीन रखनी है, पूरी कोशिश करो इतना सही लिखना है कि टीचर का ध्यान उस पर जाए। कोई भी चीज़ कट कर रहे हो तो नॉर्मली एक ऐसे कट, ऐसे मैंने मना किया था कि ये काम नहीं करना कि जो डिज़ाइन बनाकर आते हैं बहुत सारे स्टूडेंट, ये गलतियाँ नहीं करनी, मार्क्स बिल्कुल बिल्कुल भी टीचर को ना फिर वो थोड़ा अनटाइड ही लगता है तो मार्क्स और कम कर देते हैं।
क्योंकि टीचर के पास सिर्फ एक ही आंसर शीट नहीं होती ना चेक करने को, बहुत सारी होती है, तो बिल्कुल मैशअप हो जाता है। That's why हमारे स्टूडेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हम प्रॉपर तरीके से सारी चीज़ें कर कर आए ताकि टीचर को इशू ना हो, क्योंकि टीचर को इशू हुआ तो मार्क्स देने में भी इशू हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है और जो नेक्स्ट टाइम एग्ज़ाम देगा तो आपको ये सारी चीज़ें कि हमें किस तरीके से लिखना है, किस तरीके से नहीं लिखना चाहिए। Same as it is Hindi medium के स्टूडेंट के लिए भी है। आपने देख लिया कि IGNOU जो है किस तरीके से Checking करता है, इन्होंने first stage second stage proper way से बताया है, टाइम पीरियड भी बताया है, लिमिटेशन भी बताई है। तो यही तरीका होता है कि हमें आंसर राइटिंग कैसे करना चाहिए, ठीक है। आप लोग कंक्लूजन में अपने व्यूज़ भी लिख सकते हो। आप लोगों को अगर लगता है किसी क्वेश्चन में मैप बनाना, तो यहाँ तक क्लियर हुआ, मैप बना सकते हो। जैसे एम एच आई फोर में, एम एच आई वन में, है ना, जिस भी सब्जेक्ट पे, जिस भी टॉपिक में हम वो भी कर सकते हैं। लेकिन और भी अच्छा स्कोर लाना है, देखो ऐसा नहीं है कि इससे और ऊपर नहीं आता, ट्वेंटी में से सिक्सटीन भी मिलता है। ये तब मिलेगा जब आप अपनी चीज़ों को, इंपॉर्टेंट फैक्ट को अंडरलाइन करोगे। इन्होंने नहीं करा क्योंकि उतना हाईलाइट नहीं हो पाया, ठीक है। या फिर हम मैप बना सकते हैं तो मैप भी बनाएँगे, प्रॉपर वे से काम करना है। मैंने आपको पहले भी बताया, दोबारा से बता रही हूँ। ये रही आंसर शीट, देख रहे हो, जैसे आपने आंसर लिखा है तो मैंने आपको पहले भी बताया था, साइड में इस तरीके से बॉक्स बनाना है, इस तरीके से, और आप इसमें आपको अपना मैप बनाना है, समझ रहे हो। यही मैंने आपको तब भी बताया था, ऐसे मैप बनाना है अगर आपको सब कुछ नहीं आता तो भी। पूरा इंडिया का मैप नहीं आता, कुषाण बता रहे हो, साउथ इंडिया का पार्ट बता रहे हो, जो भी मैप बना रहे हो, इस तरीके से साइड में बता करके और यहाँ पर सारी बातें मेंशन कर सकते हो। पहले भी बताया था, तो ये मैं आपको बता रही हूँ क्योंकि कई ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो बीच में ये काम करके आते हैं या फिर बहुत बड़ा सा कर देंगे। हमें ये काम नहीं करना कि टीचर हमें और कम मार्क्स दे। तो ये होती है, इस तरीके से होती है IGNOU में Checking. अगर अभी भी किसी को कुछ डाउट है इससे रिगार्डिंग तो टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, व्हाट्सअप नंबर भी मैंने आपको दे दिया है। कोई भी डाउट या क्वेरी है तो आप मुझसे पूछ सकते हो, कमेंट के थ्रू भी पूछ सकते हो। और आशा करती हूँ कि आज की क्लास में आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई। IGNOU में Checking कैसे होती है, Passing Marks के लिए हंड्रेड में से फोर्टी मार्क्स हमें चाहिए ही चाहिए। और अगर आप अपने मार्क्स से सेटिस्फाई नहीं हो तो पहले आंसर शीट मंगवा लेना, हंड्रेड रुपीज़ पर सब्जेक्ट पे करने होते हैं। और अगर आपको लगता है मेरे मार्क्स तो बढ़ने चाहिए तो री एवोल्यूशन करना, सेवन हंड्रेड पे करने हैं। लेकिन आप में से कई ऐसे होते हैं जिसके पास इतने फीस नहीं होती पे करने के लिए, तो कोई इशू नहीं है, दोबारा से दिसंबर में एग्ज़ाम दे सकते हो और अपने मार्क्स को इम्प्रूव करा सकते हो। तब आपके रिजल्ट में अभी वाले मार्क्स ना शो करके जो इम्प्रूवमेंट में मार्क्स होंगे वो होगा। तो ये सारे तरीके होते हैं, चॉइस आपकी है क्या कर रहा है क्या नहीं। और अगर इसमें भी कोई डाउट है तो मैं हूँ ही आप सभी के डाउट के सॉल्यूशन के लिए, आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो और अपने इस प्रॉब्लम को सॉल्व करवा सकते हो। तो आशा करती हूँ आज की क्लास आपको हेल्पफुल रही होगी। मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो, चैनल सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर लो ताकि आगे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और इस वीडियो को जितना ज़्यादा शेयर कर सकते हो तो कर सको, ताकि और भी IGNOU में जितने भी स्टूडेंट हैं यहाँ पर एडमिशन लिया उन सभी की हेल्प हो सके। तो चलिए स्टूडेंट, आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.